नमस्कार, मैं पंडित अनुराग शास्त्री जी आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel में। आज हम बताएंगे कि कालsarp की पूजा में कौन कौन सी विधि की जाती है और कितना खर्चा आता है। तो सबसे प्रथम में देखिए, कालsarp की जो पूजा होती है, ऐसी कालsarp दोष की पूजा की तैयारी होती है। दो विधि दो माध्यम से की जाती है। सबसे प्रथम में एक ऑनलाइन पूजा होती है, जो कि कोरोना काल में जो यजमान नहीं आ पाते हैं तो वो ऑनलाइन करवा सकते हैं, उसमें 1100 रुपये खर्चा आता है। और जो ऑफलाइन पूजा होती है उसमें 3 से 4 घंटे का समय लगता है, जिसमें सबसे प्रथम में गणेश जी का पूजन, उसके बाद में कलश जी का पूजन होता है, वरुण देवताओं का पूजन होता है। उसके बाद में दूसरे मंडल में अपनी 16 माँ दुर्गा का पूजन होता है, 15 देवियों का आवाहन स्थापन पूजन होता है। उसके बाद में आपके 7 पीढ़ियों का पूजन किया जाता है यहाँ पे, जिसे नांदे श्राद्ध पूजन बोलते हैं। फिर बीच के मंडल में 3 देवताओं का पूजन होता है, ब्रह्मा विष्णु महेश और गंगा यमुना सरस्वती, और 4 वेदों का आवाहन स्थापयामि पूजा होता है। उसके बाद में ये चौथे मंडल में नवग्रह जी का पूजन इत्यादि होने के बाद में लास्ट में महादेव जी का पूजन होता है। फिर आपके पूजा में 9 चांदी के नाग, राहु केतु की प्रतिमा रहती है, जिनका पंचोपचार प्राण प्रतिष्ठा अभिषेक किया जाता है। फिर जो पूजा कर्म हम करते हैं उसका दशांश हवन होगा। हवन होने के बाद में आपको कुछ नियम बताया जाएगा, जिसका आपको 41 दिन तक पालन करना है, और विसर्जन के लिए चांदी के नाग नागिन दिए जाएंगे। ऐसी पूजा विधि होती है, जिसमें टोटल खर्चा आपको 2500 रुपये आता है। 2500 जिसमें ब्राह्मण की दक्षिणा पूरी सामग्री इंक्लूड होती है। आपको आते समय 3 वस्तुएं लानी हैं। सबसे प्रथम में अपने पूर्वजों का नाम, जिनका जिनका आपको नाम मालूम है, आपके परिवार में जो गुजर गए होंगे, एक पेपर में सभी का नाम लिख करके लाना है। उसके बाद में जन्म पत्रिका अपनी लानी है। जन्म पत्रिका नहीं होगी तो अपना डेट ऑफ बर्थ, समय, प्लेस लेकर के आना है। और वस्त्र लाना है पूजा में बैठने के लिए, लेडीज के लिए सूट सलवार और जेंट्स के लिए धोती गमछा, जिसमें लाते हैं तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पे 150 से 200 रुपये में मिल जाता है। ऐसी पूजा विधि होती है। 2500 रुपये खर्चा आता है। पूजा के लिए संपर्क करें Pandit Anurag Guruji से। ओम नमः शिवाय।